तो जिसको आप बोल जो कि एक कोई परमात्मा या आपके डिक्स नहीं लिख दी और वो सब चला रहा है और आप उसके मुताबिक जी रहे हो अच्छुली ऐसा है नहीं चील grassy रहे हो की कोई पर्येग आपके अक्यूमुलीड एपक्रा सिर्पा, सब्स्टे कोई मुझा जैस बाड़ेंग यू परड़ेंगाज दी दो अजी क्रमात्मा सिर्प्ष पास्स कर्मा time कि अचिनी का नाम दे रहा हूं कि पर्मात्मा की मर्जी है। Are you understanding what I am saying? But actually it's all the cause and effect. ये आभी के बोए हुए बीज हैं जिसके आज आज आप फल खा रहे हैं जो गुद्धा ने बोला धम्म शर्नम गच्छामी Be in the refuge of the dhamma. What is dhamma? Dhamma is nothing but the law. And what is the law? Law is simple cause and effect. So, समझ लोग कि पिछले कुछ वर्ष पिछले कुछ जीवनों में I have led a certain kind of life. और वो कर्माज एक्यमुलेट होते जा रहे हैं वो causes एक्यमुलेट होते जा रहे हैं When I come into this life, those causes starts to create effect. Good or bad, whatever. But वो सारे causes एक effect करने लग जाते हैं मेरे जीवनों में जिसको मैं destiny मानता हूं इस जीवन का एक्जाम्पल है आप इनके साथ बहुत अटाच होते हैं आप इनके साथ बहुत अटाच होते हैं या आप किसी A, B, C के साथ बहुत अटाच होते हैं Now the last moment has come for you to leave the body हम अपने आसपास तो मुड़ित्यू देखते रहते हैं हार रोज पूरा साल, 20, 30, 40 साल आप इनके साथ एकदम अटाचमेंट में जीए मौह में महबत में नहीं मौह में इनके साथ बहुत अंतर है तो आप अटाचमेंट में तो बहुत अंतर है यही अटाचमेंट की उर्जा आपसे एक सोल प्लान लिखवाएगी कि अगले जनम में इनको मेरा बेटा, भाई, बहु, पती, पतनी बनाके भेशना राइट और ना यह जो आप सोल प्लान बनाओगे इनके साथ वो आपकी उसी डीप रूटिड अटाचमेंट की वज़े से तो बनाके आऊ गया फिर नेक्स जीवन लोगे फिर वो ही मिलेंगे आपको किसी ना किसी फॉर्म में फिर उनके साथ कॉंटिविटी रहेगी इसी के तो चुरासी का हमने फेर बोला फिर इससे निकल नहीं सकते हैं कभी यह तो अनंत होगई बात इसी लिए उनольно-184,00,000 यूनियों का जो आए स्क्रिप्ट्र में कि इस आपको नहीं सो कि निकल नहीं पाँ जो बहार या यह तो चलता रहेगा cause and effect तभी सनातन धरम में या Eastern culture में हमने एक शब्द की बात की मोक्ष, निर्वान की बात की, मोक्ष है ये निर्मान की, हमने बात इसले की that is there a way to get out of the cycle, ये तो कभी खतम ही नहीं होगा cause and effect, फिर एक दिन आता है कि मुझे किसी बुद्ध के दर्शन हो जाते हैं, किसी नानप के दर्शन हो जाते हैं, और मेरे अ वो जानाच वो जाता है, और मेरे लगे अब बढ़र work find, और मेरे ऊफस नहीं को जाते हैं और बातना ज्याद में फिल्ध निए में लिए ॉस झाल में आजिया है आप वेरुड़ी किस् definition को दर्शन है ये ममें और यह जबत प Panना कर दो के हैं, तैज flavored me या फिर रिह सारण एक वार से वो आप सारी चीज़ें पुरानी काट सकते हो अब याद करो वो स्टोरी जो हमेशा सुनी बच्छमन में डाकु उंगली माल की जिसका एकुमुलेटिट कर्मा थे कि उसने 9999 लोगों को मार दिया हो क्योंकि उसने हजार पूरे करने थे अब एकुमुलेटिट कर्मा देखो कितना स्ट्रॉंग है उसका राइट एक एक एक्सिडेंट होता है उसके जीवन में जिसको मैं एक्सिडेंट बोलगों बट जो कि उपॉर्चिनिटीज हैं हम सब के जीवन में याती है कि बुद्ध आ जाते हैं उसके सामने उस रास्ते पर अब उंगली माल के सामने कॉश्चन है या तो वो खड़ब उटा के बुद्ध को भी मार डाले या एक बार उनकी आँखों में देख ले तो उसने आँखों में देख लिया आँखों में देखते ही the story goes that Ongli Maal started crying and bent down on his feet अब जो यह present moment action कि Ongli Maal by bending down to the feet of Buddha is so strong that humbleness is so strong की सारा accumulated karma एकदम से खतम होगा so if you see what I am saying the theory of cause and effect works for sure that's the only theory works but इसके ओर भी एक तेटी चलती है Life is extremely simple yet complex एक cause and effect की थेओरी चल रही है बट इसके उपर एक free will दे दी आपको पर मात्मा ने कि अगर तुझे cause and effect से बाहर होना है तो तू awareness में free will execute कर दे और वो free will दी हुई है हम सबसे